नहीं मंचपर बिराजनार सर्वो महानुबावो, आमंत्रीत मेहमानों तथा कामदार भायो और पेहनों, आप सर्वने मारा नमस्कार सव प्रथम तो आज थी शरू थतू, बेहजार सत्तर नू वर्ष आखा विश्व माटे शुब दाई, मंगल दाई, अने सुख दाई निवळे एवी परम प्रभुने प्रार्जना छेला सत्तर वरष थी आर्सी पटेल साहेब तथा एमना कुटुम भी जनों, एमना मातुश्री ना भृत्यू दीने, आ एक सुन्दर कार्यक्रम योजे छे, तो आ बाबत माटे आर्सी पटेल ने मारा प्रणाम आ सुन्दर आयोजन करवा बदल श्री आर्सी पटेल तथा एमनी पाचन गणा गणा व्यक्तियों होसे, तो आ पूर्ण संगत अन्ने पन आपडे तारियोना गड़ गड़ाती मधरी लेवागे आजे आ प्रसंग ने अनुरूप मैं एक काविय लक्यूँचे, जोके गईकालेज लक्यूँचे, परन्तु आशा राखूँचू, कि आ काविय तमें फक्त अहीं सांबलवा माटे नथी आव्या, पन आ काविय तमारा दिलमा अने मनमा उतारिने जीवानूचे आ काविय हिंदी माचे, परन्तु आशा राखूँचू, कि आप सर्व ने आपणी आ मात्रू बाशा, देशनी बाशा समझ मा आउशेज, तमारा काविय नूँ शीर्शक चे प्रगती नए साल का शुब संगर्प आज हर नारी का करो सम्पान। गर बाहर या कार्यक्षेत्र में हर नारी को देना है मान। जिनकी नजर में हर नारी को मान। वही अच्छे मानव की है पहचान। नाचीज ये नारी। गणा लोगों हमें ने तो पैर नी जूती हूँ, आज जिना दिवसे पन अमें सांबढ़िये चे गणा कुटूंब मान। तो एवा व्यक्ति ने कहवान। नाचीज ये नारी कभी किसी की हर नारी है एक इंसान। बेची जलाई नोची या घर्ब में मारी। अत्याचार नारी पर श्रूस्टी का नाश है पहचान। बेटी या बेटा। बहुत गरों में ऐसा होता है ना बेटी है बेटा है बेटा तो चाहिए ही बेटी ठीक बेटी आई तो ठीक चलो चलेगा। ये बेटबाव आज भी है हमारे देश में तो उन लोगों के लिए बेटा या बेटी ये प्रभु का वर्दान। बेटा या बेटी ये प्रभु का वर्दान। प्रगती वहाँ जहां दोनों के है हक एक समान। वहाँ ही प्रगती होगी जहां बेटा और बेटी को एक समान माना जाता है। तो फिर से समझे बेटा या बेटी ये प्रभु का वर्दान। प्रगती वहाँ जहां दोनों के है हक एक समान। कन्यादान कन्यादान सब दानों में महान कन्यादान सब दानों में महान दहेज लोबी को ना दीजो कन्यादान। बेटी ना बोज। बहुत लगों को बेटी बोज रगती है। 17-18 सा लोगा, 15 वी तो चुटकारों मरे, एक जवाबदारी माती मुक्टी मरे, आउगे वारा अपन गणा होई छे, तो बेटी ना बोज वो तेरा है स्वाभी मान, साक्षरता सु संस्कारों से करो उसे शक्ति मान, शक्ति मान तभी बेटी होगी जब उसको पढ़ाया जाए, उसको अच्चे संसकार दिये जाए, दादी नानी, दादी नानी मा बहन, बहु बेटीया याहो पत्निया, सभी रूप नारी के प्रभु का वर्दान, हर घर के लिए, हर घर के लिए स्त्री प्रेम अमुरुत समान, अमुरुत की रक्षा, यहां बेटे सभी लोगों के लिए है, अमुरुत की रक्षा हम सब का है काम, नारी नारा यणी समान, हमारे शास्त्रों में लिखा है ना, नारी नारा यणी समान, श्री लक्ष्मी, सरस्वती या अम्बा का बहुमान, देश, नदी या गव में माता पहचान, हमारे यहां कहते हैं ना, के भारत माता, नदी मा, गव माता, देश, नदी या गव में माता पहचान, यही भारती या संस्कुरुती का ग्ञान, कोमल है तू ये सभी स्त्रियों के लिए है जो अपनी सक्ति को पहचान नहीं रहे है तो उनके लिए है कोमल है तू खुद को अबला नहीं मान स्वयम की तू अब शक्ति पहचान अन पुर्णा भी तू अन पुर्णा भी तू शक्ति तेरी महाकाली समान सभी क्षेत्र में तुझे अब करना है काम रानी लक्ष्मी जीजा बाई मदर तेरे सा तेरे रूपो का नाम रानी लक्ष्मी जीजा बाई मदर तेरे सा तेरे रूपो का नाम संकल्प शक्ति दी रबने तुझे अपार अभी ये हर इंसान को हर कुटुम के सब्यों के लिए है यहां बैटे पुरुशों के लिए भी है बात नारी प्रेम त्याग करूणा मूरत का नाम पुरुश हमारे घर में जो पुरुश भी है ना तो पुरुश संगर्ष कर्तव्य निस्ठा का दूसरा नाम हमारे परिवार को आखे बढ़ाने के लिए वो कितने संगर्ष करते हैं तो यह स्त्री और पुरुश दोनों के लिए है नारी प्रेम त्याग करूणा मूरत का नाम पुरुष संगर्स कर्तव्य निष्ठा का दूसरा नाम अब समझे घर, समाज और देश बने महान जब नर नारी मिल जुलकर करेगा जब नर नारी मिल जुलकर करेगा आज यहां उपस थी सभी जो बड़ी-बड़ी मिल के मालिक भी है और यहां आर्सी पटल सहाब भी बैठे है तो उनको मेरा ये नम्र निवेदन है कि ये लोग सभी अपने वरकरों के लिए अच्छे काम तो करते ही है पर स्त्रियों के लिए एक जो ज़रूरी बात कहनी है कि बहुत सारी स्त्रियों को अपनी वरकिंग प्लेस में बहुत नचाहने वाले अनुभव होते है तो उनकी रक्षा और समुरक्षन के लिए भी आप ज़्यादा कार्य करें और बहुत सारी स्त्रिया अपने वरकिंग प्लेस पे कहती नहीं है तो उनके लिए कुछ ऐसे इंसान भी रखिये ऐसी औरत भी रखिये जो उनकी तकलिफ जानके उनको मिलके पूछ सके क्योंकि बहुत सारी औरते ऐसी भी है जो अपने बीना कहे वो नौकरी छोड़के चली जाती है अपने दुख दर्द किसी को नहीं कहती तो इसके लिए जरूरी है कि आप सब की यहां कुछ ऐसी स्त्रियों की नियुक्ति करें जो यह सभी स्त्रियों की तकलिफों समझ सके और तकलिफों में उनसे बात कर सके और उनको योग्य न्याई दे सके शुक्रिया अबाद